Now we will learn why is it important to cultivate leadership skills in kids. भाई क्यों अपने बच्चों में हमें लीडरशिप स्किल पैदा करना है? हमने पिछले मॉड्यूल्स में बात की है कि कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो लीडरशिप स्किल्स पैदा करने में मदद दे सकती हैं, लेकिन ये सब ज़रूरी क्यों है? देखिए, अगर हम अपने बच्चों में टेक्निकल स्किल्स पैदा कर दें या हम उनको दूसरों से बेहतर बना दें तो यकीनन वो लीडरशिप क्वालिटीज़ होल्ड कर सकते हैं। अब टेक्निकल स्किल्स क्या हैं? टेक्निकल स्किल्स सोशल और इमोशनल स्किल्स भी हैं, लेकिन हम यहाँ पे फोकस कर रहे हैं how to handle the equipment and environment around you. बच्चे किस तरह से अपने इर्द गिर्द के इक्विपमेंट को डील करते हैं, चीज़ों को किस तरह से संभालते हैं, किस तरह से रखते हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स क्या हैं, उनकी क्लीनिंग स्किल्स क्या हैं, और ये कि फिर वो दूसरे बच्चों के से डील करते हुए किस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, किस तरह का एटीट्यूड इस्तेमाल कर रहे हैं। ये वो स्किल्स हैं जो उनको कामयाब लीडर बनाती हैं। वही बच्चा दूसरों में हर दिल अजीज़ होता है जिसकी गुफ्तगू का अंदाज़ अच्छा होगा। जैसे हमने अर्ज़ किया कि वो excuse me, sorry, thank you कहना सीखता है, जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह कहना सीखता है, तो वो हर दिल अजीज़ हो जाता है। फिर हमने कहा कि आपने अपने बच्चे को दूसरों से मुमताज़ करना है। कैसे? उसका तरीका ये है, जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि बच्चों को वो क्वालिटी सिखाएं जिससे दूसरों की मदद हो सके। कोई भी शख्स अपनी मदद करने वाले को पसंद करता है, तो जो पीयर्स उसके इर्द गिर्द हैं उनको वो समझता कैसे है, उनकी मदद कैसे करता है, उनको काम करने में क्या हेल्प आउट, किस तरह से हेल्प आउट कर सकता है, बड़ों की ओबीडियंस और फर्मा बरदारी कैसे हो सकती है, एजुकेटर के साथ, अपने टीचर के साथ उसका रवैया कैसे है, और अपने इर्द गिर्द के एनवायरनमेंट को किस तरह से वो सेफली यूज़ करता है, सेफली हैंडल करता है। ये वो सारी स्किल्स हैं जो उसको हर दिल अजीज़ बनाने के लिए काफ़ी हैं। सो, हम ये क्या करेंगे कि अपने बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करेंगे। देखिए, अच्छाई की तरफ या बेहतरी की तरफ वही बच्चे आते हैं जो बाएतमाद होते हैं, जो कॉन्फिडेंट होते हैं। तो कॉन्फिडेंट होने के लिए ज़रूरी है कि उनकी हौसला अफजाई की जाए। आप उनको इनकरेज करेंगे छोटे छोटे से काम पर भी। मसलन उसने कोई चीज़ उठा के कहीं दूर जाके अपनी जगह पर रख दी तो you should clap, आपको क्लैप कहना चाहिए, माशाल्लाह कहना चाहिए, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, ताकि वो उसका जो रवैया है वो रीइंफोर्स हो। अगर वो आ, कोई एजुकेटर है स्कूल के अंदर है तो वो अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करता है, आप उसके ज़िम्मे लगा सकते हैं कि वो मैथ कॉर्नर को ऑर्गेनाइज़ करे दूसरों के साथ मिल के या अकेले में, या साइंस कॉर्नर में करे, दूसरों को लीड करे कि किस तरह से वो साइंस कॉर्नर को बेहतर अरेंज कर सकते हैं या सफाई कैसे कर सकते हैं। बच्चों के ज़िम्मे छोटे छोटे काम लगाएं, मसलन ये कि जो उस्ताद की कुर्सी है उसके इर्द गिर्द छोटे बच्चों की कुर्सियों को कौन से बच्चे अरेंज करेंगे और कौन उनको देखेगा कि वो ठीक से अरेंज हो गए हैं कि नहीं हो गए। छोटे छोटे कामों पर जब वो दुरुस्त हो जाएं तो आपको अप्रिशिएट करना चाहिए। ये रीइंफोर्समेंट उनको दूसरों से बेहतर बनाती है। जिन बच्चों की हौसला अफजाई नहीं होती वो पीछे रह जाते हैं। सो हम क्या करेंगे कि हम उनके अंदर बेहतरीन सोशल स्किल्स भी पैदा करेंगे और हम चाहते होंगे कि वो दूसरों के साथ अपने जज्बात का इजहार भी कर सके, उनसे बात करें, अपनी खुशी और अपने दुख को बयान कर सकें और लाइकवाइज उनकी खुशी और उनके दुख को सुने, उसको वर्थ दें, वैल्यू दें और उनको हेल्प आउट करने की कोशिश करें। तो आप ये कैसे कर सकते हैं? आपको दूसरों के साथ, छोटे बच्चों के साथ पहले शेयर करना होगा, फिर वो आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे आप उनको अपने पूरे दिन की कहानी सुनाते हैं, स्टोरी सुनाते हैं कि भी आज सुबह ऐसा हुआ, फिर वो यहाँ, आप यहाँ गए, फिर आपने ये काम किया, फलां ने आपसे ये कहा, आपने उसका ये जवाब दिया, ये काम बहुत अच्छा हो गया, यहाँ पे मुझे मुश्किल पेश आई लेकिन मैंने इस मसले का ये हल सोचा। जब आप अपनी स्टोरी बच्चे को सुनाएंगे तो श्योरली वो भी आपको अपनी स्टोरी सुनाएगा, वो भी बताएगा उसके दिन में क्या हुआ, किन लोगों से मुलाकात हुई, किससे बात हुई, क्या अच्छा था, क्या बुरा था। ये स्टोरीज़ आप उनके साथ घर की स्टोरीज़ स्कूल में शेयर कर सकते हैं, स्कूल की स्कूल में भी कर सकते हैं और लाइकवाइज घर में स्कूल की भी कर सकते हैं। तो उसमें ये होता है कि एक तो बच्चों को कीनली ऑब्जर्व करने की आदत पड़ती है कि एक दिन अगर आप उनसे सुन रहे हैं कि आज के दिन क्या हुआ, क्या अच्छा था, क्या बुरा था, कहाँ पे आपको क्या करना चाहिए था, फिर आपने कैसे रिएक्ट किया और क्या वो रिएक्शन ठीक था या वो गलत था, आपको क्या कहना चाहिए था, कभी आप थोड़ा सा उसमें सजेशन भी दे देते हैं। इस तरह से वो ऑब्जर्व करते हैं चीज़ों को और उनको उसमें अच्छाई और बुराई की पहचान होती रहती है। अच्छा, ये मैं ठीक, मैंने ठीक कर दिया, यहाँ मेरी गलती थी, इसको मुझे दूर करना था। सो हम ये कहते हैं कि जब आप अच्छाई और बुराई की तमीज़ बच्चों में पैदा कर देंगे तो उनकी एक आइडेंटिटी डेवलप होगी। आइडेंटिटी कैसे डेवलप होती है? आइडेंटिटी वैल्यूज से डेवलप होती है। मैं ये गलत काम नहीं करता, मैं ये बुरा काम नहीं कर सकता, मैं बच्चे दूसरे को धक्का नहीं दे सकता, या मैं दूसरे की किताब कापी चोरी नहीं कर सकता या उसकी इजाज़त के बगैर नहीं उठा सकता। अगर मैं ये नहीं कर सकता क्योंकि मेरे कुछ रूल्स हैं, कुछ मेरी वैल्यूज़ हैं, तो ये मेरी आइडेंटिटी है। ठीक है, अगर आप कुछ भी कर जाएं, कोई गलत काम करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी कोई वैल्यू नहीं और आपकी लाइकवाइज कोई आइडेंटिटी भी नहीं। तो एक लीडर लीडर जो है उसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले उसकी आइडेंटिटी डेवलप करनी है। मैं फिर कहूँगी इसके लिए रीइंफोर्समेंट बहुत ज़रूरी है। जब बच्चे अच्छा काम कर रहे हों उनको पैट करें, उनको थपकें, उनको बताएं कि आपने बहुत अच्छा किया है। और जब वो दूसरों की मदद करें, जब वो किसी की चीज़ उठा के ला के उसको पकड़ाएं, जब किसी के पास नहीं है उसको जा के दें, अपनी जगह को, अपने इक्विपमेंट को साफ़ रखें, अपनी किताबों को सलीके से बैग में डालें, ये सारे काम आपकी हौसला अफजाई से उनके अंदर लीडरशिप पैदा कर देंगे, क्योंकि फिर उनके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा होगा और वही उनकी शख्सियत को कॉन्फिडेंट बनाएगा।